हेलो फ्रेंड्स वैलकम टू मैजिकल हैंड मैं रीना और आज हम बनाने वाले हैं कुछ ऐसा कि जिसे हर कोई बना सकता है जिसे कुछ नहीं आता है स्टिच करना वो भी इसे आसानी से बना सकता है और यह बहुत यूस्फुल भी है सबसे पहले मैंने यह 10 बाइन इचीज का फ सेम नाप के हमें 10 बाइन इचीज का ले लेना है अब मैंने एक जिप ली है नाइन इचीज की और उसके लिए मैंने एक रनणर लिया है और यह लेस मुझे बहुत ही पसंद है तो इसके लिए मैं इसका भी यूस करने वाली हूं तो चले दोस्तों हम सुरू करते हैं सबसे अर्षाल is a fabric Twenty नीचे मैंने рब फॉंय रख और यहां पर एक अस्तर रखेंगे और यह सीनों पार्ट्स को हम अटेच कर लेंगे अब जो हमने यह सेकंड अस्तर लिया था उससे लेंगे यहां पर सेंटर में रखेंगे पर इससे पहले यहां से इस तरह से हमें इसे फॉल्ड करना है और उपर हम स्टीच कर लेंगे इस तरह से यह दोनों साइड हमें स्टीच करके फॉल्ड करना है अब यह मैंने यहां पर स तरह से फौब करलेंगे। और यहां पे मैंने मार्क कर दिया है। जया निकल लिया इसका और ऊसी तरह से इसे भी성 करके हम इसका भी सेटां कम अब यह दोनों शेंटर को हमय वीलता है। और इसके ऊपर हम तीज्प कर लेंगे तो तो यह आटेच हो गया अब हम जिप लेंगे और उसे हमें यहाँ पर उल्टा busy इसके उपर और यहां से हम टीच कर लेंगे जिप अटेश हो गई है अब इसे हम यहां से इस तरह से फॉल्ड करेंगे और यहां उपर स्टीच करेंगे ताकि यह उपर दिख रहा है वह दब जाएगा प्रेस्टीच कर लेंगे उसके बाद हम यह जिप जो है इसे हम यहां से लेंगे और यहां पर जिस तरह से हमने लगाई उसी तरह यहां सेकंड साइड जिप को अटेज करके प्रेस्टीच कर लेंगे यहां ने दोनों साइड जीप अटेज कर लेंगे अब यहां पर मैंने एक साइड लेस लगा ली है यहां पर हमें इस तरह से अधर वेखेंगे और एक wspól स्टिच यहां पर और सबस्टे औरगों अब हमें यहां पे जो अपन है इसे हम अटेच पर लेंगे यहां पर सीधरेश लिए फीच करके दोनों साइड ये दोनों साइड अगर अगर आप यहां पे चाहें तो और एक पैबरिक रख सकते हैं इससे 2 इंच तो यहां से मिडल में आप स्टीच करके इसे अलग पार्टिशन भी आपर कर सकती हैं तो यहां पर दो पोकेट हो जाएंगे मैं यहां पर एक साइट स्टीच कर रही हूं तो यहां पर हमारे दो पोकेट बन गए अब इसे हमें इस तरह से उल्टा पकड़ा है और यहां से हम रनर ताल लेंगे और रनर भी हमें उल्टा ही पकड़ा है क्योंकि यह हमने उल्टा पकड़ा है यह एक बार रनर डाल के हम निकाल लेंगे और फिर से डालेंगे ताकि इसकी फिनिशिंग आ जाए यहां पर हम दोनों साइट स्टीच करके इसे पैक कर देंगे कि यह में दोनों साइट स्टीच कर लिए और यहां पर एक्ष्ट्रा कट करके साइड में थोड़ा स्टीच कर लिए ताकि यह बाहर फ्रेड ना निकले अब यहां से रनर के पास से हम इसे उपन करेंगे और इसे हम सीधा कर लेंगे कर दो बाल दो freaky यहां से ञ CC पर लेंगे कर लिए और ना जो ठीचेंगे कर दो प्रॉनों कर दो फ्रेंगे कर दो oikeषा आईग, का ईहला है और झाल झाल